दोस्तों, सनी देओल को जब गुस्सा आता है तो अपना गुस्सा किस पर निकालते हैं? पाकिस्तान के हैंडपंप पर। और जब पाकिस्तान इंडिया से मैच हार जाता है तो उनके फैंस अपना गुस्सा किस पर निकालते हैं? टीवी पर। वैसे पाकिस्तानियों ने आखिरी बार टीवी कब तोड़ी थी? अगर आपको पता है तो कमेंट करके जरूर बताएं। टी ट्वेंटी विश्व कप का अगर कोई सबसे बड़ा मैच माना जा रहा है तो वो है भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला मुकाबला। इन दोनों टीमों के आपसी मुकाबले को देखने के लिए कई लोग दफ्तरों से छुट्टी लेने का बहाना भी बना बैठते हैं, तो कई प्रशंसक मैच देखते समय अन्य काम करना भी भूल जाते हैं। वो इसलिए क्योंकि यह सिर्फ एक मैच ही नहीं बल्कि इसमें सम्मान की बात भी रहती है। भारतीय फैंस नहीं चाहते कि उन्हें इस टीम के खिलाफ कभी हार मिले। ऐसे में आईसीसी विश्व कप टूर्नामेंट भारत को अभी तक पाकिस्तान के खिलाफ जीत ही मिली है, लेकिन पाकिस्तान फैंस का चेहरा हमेशा मायूस रहा। लगातार हार मिलने से पाकिस्तानी फैंस का हौसला भी टूट चुका है और सोशल मीडिया पर इसके कई उदाहरण देखने को मिले। उनमें से एक था गुस्से में आकर टीवी तोड़ देना। पाकिस्तान फैंस का यह गुस्सा देखने को मिला था साल 2015 में 50 ओवर के आईसीसी विश्व कप में। ओवल में पूल बी का मैच भारत पाकिस्तान के बीच 15 फरवरी को मैच खेला गया था। इस मैच में भारत ने टाइम्स जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। शिखर धवन तिहत्तर के अर्धशतक और विराट कोहली 107 के शतक की मदद से भारत ने सात विकेट खोकर पाकिस्तान के सामने 301 रनों का लक्ष्य रख दिया। इसमें सुरेश रैना की भी चौहत्तर रनों की पारी शामिल थी। जवाब में पाकिस्तान की टीम को हैरिस सोहेल 36 और मिसबाह उल हक छिहत्तर ने संभालने की कोशिश तो की, लेकिन इनके आउट होने के बाद भारतीय गेंदबाजों का सामना उनके बल्लेबाज नहीं कर सके। देखते ही देखते पाकिस्तान की पूरी टीम सैंतालीस ओवर में 224 रनों पर ढेर हो गई और भारत ने छिहत्तर रनों से मैच जीत लिया। उस विश्व कप में पाकिस्तान की पहली हार देख उस समय उनके फैंस काफी नाराज हो गए थे। वहीं महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में मिली इस जीत से भारत में जश्न मनाया गया, खूब पटाखे फोड़े गए, मानो कि दिवाली है। उधर पाकिस्तान के फैंस थे जो हार से इतने निराश हो गए कि गुस्से में आकर टीवी तोड़ दिए। पाकिस्तानी फैंस सड़कों के बीच घर से टीवी उठाकर ले आए और उन्हें तोड़ा। खिलाड़ियों के प्रदर्शन से बायखलाए फैंस ने सड़कों पर अपने गुस्से का इजहार किया। पाकिस्तानी टीम के खिलाड़ियों के खिलाफ नारेबाजी करते भी दिखे। बैट लेकर टीवी सेटों पर टूट पड़े। पाकिस्तानियों ने इतना तोड़-फोड़ किया कि दुकानदार को बहुत फायदा हुआ। अगले दिन दुकानदारों ने अपने सभी टीवी बेच डाली। पचास हजार की टीवी लाखों रुपए में बेचने लगे। देखते ही देखते सभी दुकानदार करोड़पति बन गए।